नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार नाश्ता। ये नाश्ता आज हम बनाएंगे पोई के पत्तों का और ये पत्ते आपको इजीली गांव में ज़रूर मिल जाएंगे और शहर में भी इजीली मिल जाते हैं और मार्केट में भी आपको ये पत्ते मिल जाएंगे। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इन पत्तों को अच्छी तरीके से धुल देना है, जिससे कि थोड़ी बहुत जो धूल मिट्टी होती है वो अच्छी तरीके से पत्तों से निकल जाए। फ्रेंड्स, सच मानिएगा, ये जो हम पोई के पत्तों का जो नाश्ता बनाकर आज तैयार करेंगे बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार बनेगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो देखिए अच्छी तरीके से हमने पोई के पत्ते धुल लिए हैं और इनको हम रख देंगे साइड में। तो चलिए इनको हम साइड में रख देते हैं और अच्छी तरीके से हमने इनको धुले हैं एकदम, और ताज़े ही पत्ते लेना है और आपको रखे हुए पत्ते का इस्तेमाल नहीं करना है। तो ये देखिए सारे पत्ते एकदम क्लीन हो चुके हैं और ये देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं, खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो अब हम लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन। तो देखिए हमने एक कटोरी बेसन डाला है और एक ही कटोरी हमको प्याज लेना है, फाइन चॉप करके प्याज लेना है। अगर आप दो प्याज लेंगे तो आपका एक कटोरी हो जाएगा। पाँच छः हमने हरी मिर्च ली है फाइन चॉप की हुई और इसको भी डाल देंगे। और इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो देखिए हरा धनिया भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक का इस्तेमाल आपको कम ही करना है। और इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, जैसा आपको तीखा पसंद हो, और आधी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो देखिए सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें एक पतला सा घोल तैयार कर लेना है और इसमें लगभग हम हमको लग जाएगा एक ग्लास पानी। फ्रेंड्स सच मानिएगा, जो आज हम नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे बहुत ही healthy होता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। और आपने इससे पहले, अगर आपने इससे पहले आपने पोई की कोई भी रेसिपी खाई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आप हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो कमेंट में अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखिएगा। तो देखिए अच्छी तरीके से हमने घोल लिया है और जो बचा हुआ पानी है वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे। तो टोटल हमने इसमें एक ग्लास पानी डाला हुआ है। तो देखिए इसमें हम टोटल एक ग्लास पानी डाल दिया है और आपको भी एक ही ग्लास का पानी, एक ग्लास पानी ही इस्तेमाल करना है। बिल्कुल इसी तरह का बैटर हमें चाहिए। तो इसको साइड में रखेंगे और जो पोई के पत्ते हमने धुल के रखे थे, अब हमें क्या करना है, इनको महीन महीन चॉप कर लेना है। तो चलिए इनको काट लेते हैं। ये खाने में तो स्वादिष्ट होते हैं और जो ये पत्ते होते हैं बहुत ही नर्म होते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से पच जाते हैं और ये पेट के लिए बहुत ही गुणकारी होते हैं ये पत्ते। इससे आपका पेट एकदम साफ रहता है इन पत्तों से। तो आप इन पत्तों से कोई भी रेसिपी बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि ये पेट के लिए बहुत ही गुणकारी पत्ता होता है। तो देखिए हमने अच्छी तरीके से सारे पोई के पत्तों को काट लिया है। अब आगे का प्रोसेस देखते हैं। तो देखिए जो हमने घोल बना के रखा था, इसमें सबसे पहले हमें आधे पत्ते डालना है, पूरे एकदम नहीं डालना है, सिर्फ आधे पत्तों का इस्तेमाल करना है। आधे हम आपको बाद में बताएंगे कि किस तरह से डालना है। तो देखिए आधे पत्ते हमने डाल दिए हैं और अच्छी तरीके से हमने इसे मिक्स कर दिया है। तो देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है और अच्छी तरीके से मिक्स करिएगा। और पत्ते इतने नर्म होते हैं कि ये बेसन के साथ अच्छी तरीके से घुल जाते हैं और एकदम नर्म और सॉफ्ट हो जाते हैं। इसकी जो डंठल होता है वो भी एकदम सॉफ्ट होता है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो ये देखिए हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और जो हमने बचा के पोई के पत्ते रखे हैं, अब हम जो बचे हुए हैं वो भी इसमें हम डाल देंगे। तो सारे पत्ते जितने हमने काटे थे सारे पत्तों का हमने इस्तेमाल कर लिया है। तो इनको भी इसी में हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है। अब आप देखेंगे कि जो हमारा बैटर है बिल्कुल थोड़ा सा जो पतला था वो थोड़ा गाढ़ा हो चुका है और अच्छी तरीके से हमें इन पत्तों को मिक्स कर देना है इसी बेसन में। और फ्रेंड्स, अगर आप आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी करिएगा। तो ये देखिए हमने अच्छी तरीके से तरीके से सारे पोई के पत्तों को हमने मिक्स कर लिया है। अब हम आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तेल गरम हो चुका है और जो पोई के पत्ते हैं इनको फैला के ही इस तेल में हमें डालना है, जिससे कि सारे पत्ते अच्छी तरीके से पकें। तो देखिए हमने फैला के ही इन्हें इस तेल में डालना है। जब आप इसे तेल में डालेंगे तो मुश्किल से एक या डेढ़ एक मिनट में आपका ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, फटाफट ये पोई के पत्ते पक जाते हैं और खाने में तो इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं कि हम बता नहीं सकते। और ये पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इसकी सब्जी बना के खाइए तो आपका जो पेट साफ़ नहीं होता है तो आपका पेट साफ साफ हो जाएगा अच्छी तरीके से और पेट में जो हल्की फुल्की दर्द रहती है वो भी दर्द नहीं होगी, क्योंकि ये लीवर को ठीक करता है। और ये पोई के पत्ते जो होते हैं वो इतना सॉफ्ट होते हैं कि पचने में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो देखिए एक साइड से हमारा नाश्ता हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इन्हें हमें पलट देना है और दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें भून लेना है। तो देखिए कलर देखिए बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। खाने में तो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और बनने में भी कोई समय नहीं लगता है। तो ये देखिए हमने अच्छी तरीके से इसे पलट दिया है और जब हम दूसरी साइड से भी अच्छे से हो जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ से अच्छे से हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है और मुंह में तो मेरे पानी आ रहा है। दोस्तों आपके मुंह में भी पानी आ रहा होगा, क्योंकि ये कितना स्वादिष्ट और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है, एकदम स्वादिष्ट। ये देखिए बहुत ही अच्छा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो ये देखिए और इसी तरह से हमें दूसरा बैच भी तैयार कर लेना है। तो देखिए दूसरा भी हम इसी तरह से डाल देंगे। डालने का तरीका देखिए, हमें फैला के ही डालना है, पकौड़ी की तरह नहीं डालना है, बिल्कुल फैला के ही डाल देना है सारे नाश्ते को। तो ये देखिए हमने सारे नाश्ते को डाल दिया है, इसको भी भून लेंगे। ये देखिए ये भी बनकर तैयार है और इसको निकाल लेंगे और फिर आपको आपको दिखाते हैं और सर्व करते हैं। गर्मा गर्म एकदम नाश्ता हमारा बनकर तैयार है पोई के पत्तों का, एकदम healthy और टेस्टी और मज़ेदार। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। ये देखिए एकदम healthy और टेस्टी मज़ेदार नाश्ता बनकर तैयार है आपके लिए दोस्तों। तो आप इसको ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा, क्योंकि खाने में तो स्वादिष्ट होता ही है, आपके पेट के लिए और आपके स्वास्थ्य के लिए भी ये बहुत ही गुणकारी होता है। आपको तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए कितना क्रिस्पी है, एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है, मज़ेदार, एकदम टेस्टी और मज़ेदार हमारा नाश्ता बन गया है। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार है, एकदम क्रिस्पी और खाने में तो लाजवाब। आप इसको चटनी के साथ, टमाटो केचप के साथ, जिसके साथ आप खाना चाहें खा सकते हैं, क्योंकि हर चटनी के साथ ये नाश्ता अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमने चिली सॉस के साथ इसे सर्व किया है। आइए दोस्तों खाइए और ट्राई ज़रूर करिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते, thank you.